गुरु जी कर बैठे छात्रा से एक तरफा महबबत मोबाईल पर अश्क्लील मैसेज भेज बनाया शारिक सम्मंद बनाने का दबाव छात्रा ने स्क्रीन शॉट सहित की पुलिस से शिकाई नमस्कार आप देख रहे हैं CID News और मैं हूँ आपके साथ जोतिका आये रोग करते हैं खबर की उत्र उत्र प्रदेश के हमिरपूर जिले के एक स्कूल के अध्यापक पर आशिकी का ऐसा भुद सवार हुआ कि अपनी स्कूल की कफशा 9 की छात्रा से एक तरफा महबबत कर बैठा ये कल्योगी गुरू यही नहीं रुका इसने चात्र को वार्ट सब पर अश्लील मैसेज भेजे और श्रारिक संबनाने का भी दबाव बनाया चात्रा ने पूरे मामने की जानकारी परीजनों को दी जिसके बाद परीजनों ने पिडिक चात्रा के साथ थाने पहुँचकर आरोपी अध्यापक के खिलाफ विखित शिकायत कर कारेवाही की मांग की है हमीरपूर जिले के कजबा निवासी कक्षा नौवी की छात्रा कजबे के ही एक विद्याले में पढ़ती है साथ जन्वरी को सुभा बाल विद्यामंदिर के शिक्षक प्रबंदक रोहित कुमाल लोधी ने उसे गलत तरीके से मुबाइल पर मैसेज भेजे जिसमें अशलीलता भरे शब्दों एवं शारिक सम्वन बनाने के लिए दबाव बनाया जा रहा था जिसके तुरंद बाद उसने स्क्रीन शॉट निकाल लिये और अपने परीजनों को पुरी जयनकारी थी परीजनों ने जब अध्यापक रोहित को घर बुलाया तो वो घर पर नहीं आया साथ ही साथ वो परीजनों को धमकी देने लगा जिसके बाद परीजनों ने पूरे मामे की शिकायत पुलिस से कर दी स्कूल के अध्यापक रोहित ने पहले छात्रा को अच्छे नमबर देने का जहासा दिया फिर उसे वार्टसप में चैट कर अकेली स्कूल आने की बात करते वे शादिक सम्मन बनाने की बात कही और यह भी कहा कि वो इन बातों को किसी को ना बताए लेकिन चात्रा ने परीजनों को पूरे मामे की जानकारी दे दी जिसके बाद जब परीजनों ने आरोपी टीचर से बात करने की कोशिश की तो उसने कहा जाओ पुलिस के पास शिकायत कराओ तुम्हारे पास क्या प्रूफ है जब परीजनों ने चैट के स्क्रीन शॉट के ब मीडिया पर सारी चैटिंग बारल कर देगा जिसके बाद पीड़ छात्रा ने स्क्रीन श्रॉट के साथ पुलिस को लिखी शिकायती पत्र देकर कारेवाही की मांगी पुलिस ने मुकदमा दर्च करते वे जांच शुरू कर दी है जलाल पूर्थाना द्यक्ष सभाजीत सिंग पाटेल ने बताये कि पीड़ छात्रा की तहरीर पर रिपोर्ट दर्च कर जांच की जा रही है हमीरपूर से छोटू मिश्टा की रिपोर्ट इस खबर में वसितना ही बने रही है CID News के साथ